भगवान श्री कृष्ण के जो आदेश Gita में है भक्तों के नाम, उसकी ये आदेश katha हम लोग सब सुन रहे थे। उसी में भगवान ने ये कहा, कल जब हम सुन रहे थे कि मेरे लिए तुम अपने मन को मुझ में एकाग्र करो और बुद्धि मेरे लिए स्थिर कर दो मुझ में, और तुम मुझ में ही निवास करेगा, बस जाएगा, इस तरह से इसमें कोई दो राय नहीं है। आगे भगवान 18वें अध्याय के 62वें श्लोक में ये कहते हैं, तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसादात् पराम शांतिम स्थानम प्राप्स्यसि शाश्वतम। पूर्ण भाव से उसी की शरण में जाओ, भगवान की शरण में जाओ, उस प्रभु की अहेतु की कृपा से तुम निश्चित रूप से परम शांति और शाश्वत धाम को प्राप्त कर जाओगे। इसलिए समस्त भाव भावना से उसी की शरण में जाने की चेष्टा करो। मतलब ये कहा कि तुम संपूर्ण अस्तित्व से अपने आप को अपने प्रभु में जोड़ने की कोशिश में लग जाओ। एक ऐसी चाह और ऐसी पीड़ा और ऐसी एक भावना जो छोटे से बच्चे में अपनी माँ के लिए होती है और माँ का हृदय अपने बच्चे से जुड़ा रहता है। कुछ भी काम करेगी माँ, पूरा ध्यान उसका अपने बच्चे में होता है और बच्चा भी अगर खेलेगा तो उसको ये समझ होती है कि मैं माँ से दूर ना चला जाऊं। भगवान और भक्त के बीच में इस तरह का एक तार्तम्य बन जाए। लेकिन उससे पहले ये जानना जरूरी है कि हम भगवान को क्या समझते हैं, वो क्या चीज है, जिसकी शरण में हम जाएं वो क्या चीज है, हम उसे क्या माने, किस तरह से समझें। देखा जाए तो भगवान सर्वशक्तिमान, सबका दाता, दयालु, पतित पावन, हमारा माता पिता बंधु सखा, वो परम सत्य अविनाशी तत्व है, अव्यक्त सत्ता है।
सार में हम कहें ये सारे गुण जिसके हैं, एक निराकार शक्ति है, उसका साकार रूप जो है ये समस्त ब्रह्मांड, ये विश्व है। और उसे जानने से पहले आप खुद को जानिए कि आप जो ये शरीर लिए बैठे हैं, ये शरीर वस्त्रों की तरह है। भगवान श्री कृष्ण ने इसको कहा, वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवीनानि गृह्णाति नरोपराणि। शरीर को चोला कपड़ा ही कहा गया है कि ये आपने पहना हुआ है और एक दिन आप इसको छोड़ देंगे, त्याग देंगे। जिस दिन जिसको ओढ़ा हुआ उसको आप छोड़ देंगे तो उस दिन फिर ये कुछ भी नहीं रह जाएगा, क्योंकि कपड़े शोभायमान तभी होते हैं जब आप उनको पहनते हैं और वो आपको पहनने के बाद शोभायमान करते हैं। शरीर धारण किया हुआ कपड़ों की तरह से, और जिस दिन आपने इसको छोड़ दिया तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है। आग लगा दी जाएगी या मिट्टी में दबा दिया जाएगा, राख करके भी पानी में मिला दिया जाएगा। जो पहनने वाला है वो कौन है? वो तुम्हारा चैतन्य है। ये एक नगरी है, इस शरीर को चोला भी कहा गया, इसे घट भी कहा गया। घट से मतलब होता घड़ा। घड़े को टूटने में देर नहीं लगती, टूट जाए तो उसके बाद वो मिट्टी मिट्टी है। इस शरीर को पुरी भी कहा गया, नगर कहा गया। इस नगर का जो राजा है, जिसके कारण यह नगर चल रहा है, यहाँ की व्यवस्थाएं चल रही हैं, यहाँ का शासन प्रशासन, यहाँ के नियम कायदे कानून के अनुसार इसमें सब चीजें हैं। यहाँ बिजली भी आ रही है, गाड़ियाँ चल रही हैं, सब चीजें हो रही हैं। इस नगर को छोड़कर राजा चला गया, कानून व्यवस्था सब खत्म हो गई, तो उसके बाद ये कुछ भी नहीं रह जाता, सब उसी के कारण है। जैसे आपके बल्ब जल रहे हैं, तार भी है, बल्ब भी है, लेकिन इसके अंदर एक और चीज है जिसे आप इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं, वो ऊर्जा है। जैसे वो खत्म हो जाती है तो चारों तरफ अंधेर हो जाता है। तो बाहर का तार कुछ भी नहीं, बल्ब कुछ भी नहीं, लेकिन बिजली के आते ही पंखा भी काम करता है, ये माइक भी काम करता है। तो वो जो शक्ति है, जो पावर है, बिजली को पावर कहते हैं आप लोग, उसको बल कहते हैं, उसको शक्ति कहते हैं, उसको एनर्जी कहते हैं। तो ये जो पावर है, इसके आते ही बल्ब भी जलता है और आपका माइक भी चलेगा, पंखा चलेगा, सारी चीजें इसी से काम कर रहे हैं। तो देखा जाए तो जिसमें पावर है और जो पावर का स्रोत बना हुआ है वो आपका आत्मा है, वही राजा है, वही इन कपड़ों को पहनने वाला, मतलब शरीर को पहनने वाला। लेकिन कहा यह जाता है, और समझने वाली बात भी है, कि आप शरीर देख सकते हैं, पहनने वाले को नहीं देख सकते, मतलब आप अपने आत्मा को नहीं देख सकते। ऐसे इस पूरे संसार को अपना शरीर बनाकर जिसने पहन रखा पूरे ब्रह्मांड को, वो परम चैतन्य है। जैसे आप चैतन्य है वो परम चैतन्य है, आप आत्मा है वो परम आत्मा है। आप इस शरीर के मालिक हैं, शरीर के ईश्वर हैं, वो सारे जगत का ईश्वर मतलब सबका मालिक है। जैसे आप भी अंदर दिखाई नहीं देते कि आप क्या हो। बच्चा रो रहा है, किसी के भी बच्चे रोते हैं जब उसके पिताजी चले जाए, माँ चली जाए, लेकिन उस शरीर को वो संभाल के नहीं रखते। उन्हें पता है ये पिताजी नहीं है, ये उनका शरीर है, मिट्टी है, ये तो इसे ज्यादा देर तक रखा नहीं जा सकता। और फोटो किसका है? वो शरीर का। तो जाने वाला जो था वो वो पिताजी गए, वो माताजी गई। अब वो गई तो वो तो दिखाई नहीं देती, आंख से निकली है, नाक से निकली है, या सिर के ऊपर से निकली है, या मुंह खुला रह गया। तो वो जो गया है उसे तो आप नहीं देख सकते ना। लेकिन जब शरीर में दोबारा लौटा है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि चिता में शरीर रख दिया जाता है और फिर शरीर हिलने लग जाता है, फिर खड़ा हो जाता है आदमी। पिताजी फिर से आ गए, और पिताजी फिर से आ गए तो उस शरीर में आ गए ना, इसी में से गए थे इसी में आ गए। ये बिल्कुल ऐसे ही होता है जैसे महात्मा एक खड़े हुए थे, उन्होंने एक बच्चे को देखा, वो दिया जलाकर लेकर आ रहा था। बोले ये ज्योति कहाँ से लेकर आए? बोले जहां ये जाती है। बोले कहाँ जाती है? बच्चे ने फूंक मारी, बोले जहां चली गई वहीं से लेके आए। और महात्मा चुप खड़े देख रहे हैं उसकी तरफ। वो तो पूछ रहे थे घर से लाए हो क्या दिया? बच्चे ने कह दिया वहीं से लाए जहां से ये आती है। बोले कहां से आती है? बोले जहां जाती है। बोले कहां जाती है? फूंक मारी, यहां जाती है, वहीं से लेके आए। इस शरीर की भी ये ज्योति वही देता, वही भेजता है कि जाओ चुन लो एक शरीर। और हजारों आत्माएं आसमान में मंडरा रही होती हैं, शरीर को चुनने के लिए तैयारी कर रही होती हैं। इधर कोई मांगने वाला व्यक्ति सही, पति पत्नी दोनों मांगते हैं, मेरे घर में कोई पवित्र आत्मा आ जाए, ऐसी आत्मा आ जाए जो मेरे कुल को धन्य कर दे। तो फिर एक कोई पवित्र आत्मा उस घर में आ जाए और कोई राक्षसी भाव में रहा हो, वैसे विचार, वैसा ही कुछ फिल्में, वैसी चीजें देखता हो और वैसी भावना बनी भी हो, पत्नी भी बहुत दुखी रही हो और उसी स्थिति में उन्होंने संतान की कामना कर ली। और कोई भी आत्मा ऐसों को ढूंढ कर, बहुत काम के लोग लगते हैं तो बहुत अच्छा लड़ते झगड़ते हैं, कलह कलेश में रहते हैं रात दिन, एक दूसरे के साथ बदला लेने को तैयार है, तो चलो हम भी बदला लेते हैं, इनका बेटा बन के लेते हैं, तो वो भी पहुंच जाएंगे। तो फिर लड़का आ जाएगा, लड़की आ जाएगी, लड़के आएंगे, जो लड़के आया लड़के रहे और लड़ता ही रहे और फिर लड़ता लड़ता जाए और लड़ता लड़ता आपको विदा कर दे, ऐसा लड़का आ गया, ऐसी लड़की आ गई, तो आपको नहीं पता लगता। लेकिन वो एक चैतन्य आ गया शरीर में, आपके एक माँ के गर्भ में आकर एक शरीर धारण किया उसने और फिर उस दुनिया में आया। अब बाप बेटे के विचार नहीं मिलते, माँ बेटे के विचार नहीं मिलते, दोनों में बहुत झगड़ा है। तो आप नहीं पहचान सकते कि ये जो हमारा चैतन्य है, तो फिर परम चैतन्य को कैसे पहचानोगे? अब प्रश्न ये आएगा कि फिर ये Shiv, ये कृष्ण, ये राम, ये कौन? भगवान फिर अपने उस स्वरूप को अलग अलग समय में अवतरण करते हुए इस धरती पर जीवन कैसे जिया जाए, मर्यादाएं स्थापित करने के लिए राम जी आ गए, धर्म स्थापना करने के लिए आ गए, वचनों का पालन कैसे करना है वो दर्शाने के लिए आ गए, संकटों से कैसे जूझना है। उन्होंने भी कोई लॉटरी सिस्टम की बात नहीं करी कि ऐसे आंख बंद करके और जो महात्मा जी बताएं ऐसे आज ही लॉटरी लग जाएगी, तो ऐसा राम जी ने भी करके नहीं दिखाया। ये अलग बात है कि राम जी के नाम से पत्थर तर गए, लेकिन राम जी ने जिन पत्थरों को डाला वो नहीं तरे, वो तो डूब गए। जब हनुमान जी ने पूछा कि ये तो आप जो है पत्थरों को डाल भी रहे हैं और ध्यान से देख भी रहे हैं, बोले ये देखो ना डूब रहे हैं और मेरे नाम वाले तर रहे हैं। हनुमान जी ने कह दिया जिसको अपने हाथ से छोड़ दोगे तो वो डूबेगा नहीं तो और क्या करेगा। तो पहली बात तो ये समझ लीजिए कि जो परम सत्ता है वो सर्वव्यापी सत्ता है, और जब उसका कोई अवतारी स्वरूप धरती पर आता है तो थोड़े समय के लिए आएगा, लीला करके फिर अपने उसी रूप में जाके मिल जाएगा। और हम सब लोग भी जो है उसी परम रूप में मिलने के लिए दुनिया में आए, वहां से जुड़ने के लिए। दिवाली में बहुत सारे दिए जलते हैं ना, तो एक दिया जल रहा है, फिर दूसरा दिया जलेगा, सबकी रोशनी साथ साथ हो रही है। पर कमाल क्या होता है, सारी रोशनी मिलकर एक हो जाती है, सारे दियों की रोशनी मिलकर एक हो जाती है। अब साठ मोमबत्तियां जलाई आपने तो साठ वाट के बल्ब जितनी रोशनी हो गई, इकट्ठी हो गई वो, लेकिन सारी रोशनी एक होती जाती है।
सारे मिलकर के भक्ति करें तो सबकी भक्ति भी ऐसी होती है कि इसकी भी उसकी भी, फिर आपकी साठ बल्ब जितनी रोशनी हो जाएगी। और सारे के सारे इकट्ठे मिलकर के बोलें तो हजार बल्ब वाली रोशनी एक साथ हो गई, तो उतना चांदना, उतनी लाइट, उतना प्रभाव, उतनी तरंगें, उतनी तरंगों की जो है वो जो बीम बनती है वो फिर ऊपर जाती है और ऊपर से आकर के फिर जो है टकरा कर आप पर बरसती है। और फिर उसका फायदा क्या होता है, एक छोटा सा बल्ब जीरो वाट का जले तो वो उतनी आपको जो है रोशनी नहीं देगा, दिखाई भी नहीं देगा, उतना मार्ग नहीं दिखाई देगा, उतने आपकी चीजें प्रकट नहीं होंगी। सारे एक साथ बत्तियां जल गई तो आपका दिन का चांदना हो गया। सारे भक्त मिलकर एक साथ पाठ करने लग जाएं तो बस फिर समझ लीजिए हजार वाट का नहीं दस हजार वाट का बल्ब जल गया, वो बीम ऊपर जाती है, वही असर फिर आप पर आता है। इसलिए कहते हैं सामूहिक प्रार्थना बहुत बड़ा काम करती है, सामूहिक साधना बहुत बड़ा काम करती है। घर के सारे मिलकर बैठ के प्रार्थना करें तो बहुत बड़ा काम करता है। तो अब आप ये समझ लीजिए कि योगी ध्यानी लोग जो भी आकार वाले रूप का शुरुआत में मन टिकाने के लिए ध्यान करेंगे, लेकिन आखिर में पहुंचेंगे कहाँ? उसी निराकार परब्रह्म में। आप जो है अपने मंदिर की मूर्ति में ध्यान लगाइए, आंखों में मूर्ति बसाइए, आंखें बंद करिए, आकार थोड़ी देर के बाद गायब हो जाएगा। और फिर जब आपको अपनी होश ना रहे और आप बिल्कुल ध्यान में चले जाएं तो आकार, रूप, रंग, ध्वनि, जो भी कुछ बाह्य चीजें सब खत्म हो जाएंगे। फिर क्या रह जाएगा? वही परम चैतन्य। इसलिए कहा जाता है कि भगवान कोई व्यक्ति नहीं है, शक्ति है। एक मजे की बात और है कि सब लोगों ने अलग अलग जगह जो है भगवान को मान लिया कि भगवान कोई, किसी ने कहा चौथे आसमान पर, किसी ने कहा सातवें आसमान पर है। मुस्लिम समाज मानता है, ईसाई समाज मानता है, सातवें आसमान पर खुदा है, चौथे आसमान पर खुदा है। हम लोगों ने कहा वो क्षीर सागर में है, किसी ने कहा वो पर्वत पर बैठे हुए हैं। तो सब जगह आदमी जाता है। तो अगर हम हवाई जहाज लेकर ऊपर जाते हैं, सारे आसमानों के पार कर जाएं तो भी कहीं पर भी वो आसन लगा हुआ नहीं दिखाई देता। रॉकेट जा रहे हैं ना ऊपर मंगल ग्रह तक जा रहे हैं, अपना भी जा करके वहां लेट गया, हमारा भी तो ग्रह गया था ना, गया तो एक चक्कर काट रहा है, एक वहां बैठा हुआ, मतलब एक भाग। तो कौन से वाले आसमान तक पहुंचा था ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन गया।
अब ये भी कहा जाता कि फरिश्ते जो है, चार फरिश्ते जो है वो तख्त को पकड़े हुए हैं जिसके ऊपर भगवान बैठा हुआ है। तो दूसरे मत मतांतर जो मानते हैं, मैं किसी एक का नाम नहीं लेना चाहूंगा क्योंकि आजकल तो दो मिनट में नाराज हो जाते हैं लोग। इतने नाराज हो जाते हैं कि भगवान तो नाराज नहीं होता, मानने वाले बहुत नाराज होते हैं। हर Guru जो है दूसरे को माफ कर देगा, चेले माफ करने को तैयार नहीं है, वो डंडा लिए बैठे हुए हैं क्योंकि उनकी मूछ का सवाल है। कुछ अजीब तरह की स्थितियों में धर्म चला गया है, धर्म ही लड़ने झगड़ने का कारण बन गया आज के समय में। तो मैं आपको बता रहा हूं कि वो सवाल करते हैं कि साहब जो फरिश्ते लेकर खड़े हैं तख्त को, उसके ऊपर भगवान जी बैठे हुए हैं, तो वो फरिश्ते किस पर खड़े हैं? और वो तो ज्यादा पावरफुल हैं जो भगवान को भी उठाए हुए हैं। तो बहुत तरह के सवाल लोग अपने अपने ढंग से, जैसे हमारे यहाँ के मान्यताओं पर सवाल करते हैं तो दूसरे दूसरों में मान्यताओं पर सवाल करते हैं। आखिर में समझ में क्या आता है? समझ में यही आता है कि जिस चीज़ की आप कल्पना कर सकते हैं और जिस चीज़ का आप आकार देखते हैं, रूप देखते हैं, सूंघ सकते हैं, चख सकते हैं, छू सकते हैं, वो सब इस संसार की वस्तु है। फिर वो क्या है? बोले वो नहीं दिखाई दे सकता, न पकड़ा जा सकता। इसलिए भगवान के लिए शब्द प्रयोग हुए अगोचर। गोचर कहते हैं जो इंद्रियों की पकड़ में आए, अगोचर जो हमारी आंख, नाक, मन किसी भी पकड़ में ना आए, वो अगोचर। भगवान को कहा असीम। असीम का मतलब होता सीमाओं से रहित, क्योंकि हम सब लिमिट में जीते हैं, जो अनलिमिटेड है वो असीम है।
अन्नपूर्णे सदा पूर्णे शंकर प्राण वल्लभे ज्ञान वैराग्य सिद्ध्यर्थम भिक्षाम देहि चा पार्वती। अर्थात हे अन्नपूर्णे, आप सदा पूर्ण हैं, भगवान शंकर की प्राण वल्लभा हैं। हे माँ पार्वती अन्नपूर्णा, आप मुझे भिक्षा दें जिससे हमारे ज्ञान वैराग्य की शुद्धि हो जाए। सेवा आज जिस संस्थान का पर्याय बन चुकी है वो है पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj के सानिध्य में संचालित Vishwa Jagriti Mission. सेवा के क्षेत्र में मिशन की एक और नई पहल अन्नपूर्णा योजना।
इस योजना में आप अपने एवं अपने परिवारजनों के जन्मोत्सव, विवाह की वर्षगांठ तथा दिवंगत परिजनों की पावन स्मृति में आनंद धाम आश्रम में स्थित गुरुकुल के ऋषि कुमारों एवं वृद्धाश्रम के वृद्धजनों को सहभोज करा सकते हैं। इस अवसर पर प्रातः गुरुकुल के ऋषि कुमारों द्वारा वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ आपके एवं आपके परिवार की मंगल कामनाओं के निमित्त यज्ञ का आयोजन किया जाता है। यजमान की सुख, समृद्धि और दीर्घ आयु के लिए प्रार्थना भी की जाती है। दोपहर को सहभोज का आयोजन होता है। आप सपरिवार आनंद धाम पधारें, यज्ञ में भाग लें और अपने हाथों से भोजन कराकर पुण्य लाभ एवं आत्मसंतुष्टि के भाव से जीवन को आनंदमय करें। इस योजना से जुड़ने के लिए एवं अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें नौ पाँच आठ दो नौ पाँच चार दो शून्य शून्य, नौ पाँच छः शून्य सात नौ दो सात नौ दो। सहयोग राशि भेजने के लिए हमारा अकाउंट डिटेल है।
किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं।
किसी के काम जो आए उसे इंसान कहते हैं।